नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। ये वीडियो बनाने से पहले मैं जापानी बौद्ध भिक्षु होतेई के बारे में रिसर्च कर रहा था। जैसे ही मैंने लाफिंग बुद्धा सर्च किया तो मुझे कई वेबसाइट दिखी जिसमें लाफिंग बुद्धा के बारे में लिखा था। लेकिन सबसे बकवास बातें मुझे ज़्यादा तकलीफ देती है कि कुछ आर्टिकल के टाइटल ऐसे हैं कि किस दिशा में लाफिंग बुद्धा को देखें या फिर कौन सी लाफिंग बुद्धा की मूर्ति अपने घर में रखने से आपके घर में धन संपदा आएगी और वास्तुशास्त्र के अनुसार इस दिशा में रखें। ऐसी फिजूल की बातें करके अच्छे विचारों के प्रतीकों को लोगों ने सिर्फ शो की चीजें बना के रखी है। लाफिंग बुद्धा यानी होते की तरह तथागत बुद्ध के विचार अपनाए, अच्छा इंसान बने, जीवन भर खुद भी हंसे और दूसरों को भी हंसाइए। यही तो सार है बौद्ध धर्म का और यही मकसद था लाफिंग बुद्धा जी का। तो कहा जाता है कि लाफिंग बुद्धा दसवीं शताब्दी के आसपास वुई साम्राज्य में होकर गए। उनके नाम का शाब्दिक अर्थ है कपड़े की बोरी। उनका हंसमुख स्वभाव, विनोदी व्यक्तित्व और विलक्षण जीवन शैली उन्हें अधिकांश बौद्ध आचार्यों या शख्सियतों से अलग करती है। उन्हें लगभग हमेशा मुस्कुराते या हंसते हुए दिखाया जाता है, इसलिए चीनी भाषा में उनका उपनाम लाफिंग बुद्धा है। जैसे कि उन्हें पारंपरिक रूप से मोटे के रूप में दर्शाया गया है, उन्हें फैट बुद्धा भी कहा जाता है, विशेष रूप से पश्चिमी दुनिया में। उन्होंने अपने जीवन का उद्देश्य बना लिया लोगों को हंसाना और सुखी रखना। होते ही जहाँ भी जाते वहाँ लोगों को हंसाते और लोग उनके साथ काफी खुश रहते थे। धीरे धीरे लोग उन्हें लाफिंग बुद्धा कहने लगे। वह इससे जुड़ी एक और मान्यता है, इन्हें पुताई के नाम से जाना जाता है। वे एक भिक्षुक थे और उन्हें मौज मस्ती करना, घूमना फिरना बहुत पसंद था। वे जहाँ भी जाते थे वह अपना बड़ा पेट और विशाल बदन दिखाकर सभी को हंसाते थे। तभी से लोग इन्हें देवता की तरह मानने लगे और इनकी मूर्तियां घर में रखने लगे। वे एक गांव से दूसरे गांव पैदल ही सफर करते थे और रास्ते में आने वाले हर एक गांव में रुक कर लोगों को हंसाते थे, उनका मनोरंजन करते थे, जीवन में सच्चाई और खुश रहने की बातें बताते थे। मित्रों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। इसी के साथ नए वाले चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, ज्वाइन बटन के जरिए चैनल के सदस्य जरूर बने। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम।